जय हिंद दोस्तों, welcome back to TubeTALK. दोस्तों इस हफ्ते बहुत सारा कंटेंट ओटीटी और सिनेमा में रिलीज़ होने जा रहा है, जो इस वीडियो के ज़रिए मैं कवर करने जा रहा हूँ। मैं आपको ये भी बता दूं कि ये वीडियो का सिर्फ पार्ट वन है, क्योंकि इसमें अभी तक की कंफर्म्ड रिलीजेस को कवर कर रहा हूँ। इसका पार्ट टू भी आपको ला कर दूंगा, क्योंकि अभी हफ्ते में दिन बचे हैं और कुछ और नई उम्मीदें हैं कि अभी और नई अपडेट्स आपको सुनने को मिलने वाली हैं। इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा सुनना, कहीं भी स्किप मत करना। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और इंस्टाग्राम पर अगर फॉलो नहीं करते हो तो फॉलो कर लेना, वहाँ से हम कनेक्टेड रह सकते हैं। और फिलहाल मैं ये भी बता दूं कि मेरा यूट्यूब और इंस्टाग्राम थोड़ा सा स्लो है, क्योंकि मैं अभी कम ऑनलाइन आ रहा हूं और कम वीडियोस डाल रहा हूं, क्योंकि ऑफिस बहुत ज़्यादा बिजी चल रहा है। कभी-कभी रात को बारह बजे भी घर आ रहा हूं। तो जैसे ही चीज़ें सेटल होंगी आपको ज़्यादा वीडियोज़ और ज़्यादा पोस्ट मिलनी चालू हो जाएंगी। लेकिन तब तक के लिए आप एंजॉय करिए जितने भी लिमिटेड वीडियोज़ को मैं निकाल रहा हूँ। तो आइए इस वीडियो को पहले शुरू करते हैं और आपको ये बताते हैं कि इस हफ्ते अभी तक क्या-क्या रिलीज़ हो चुका है। तो दोस्तों एक मराठी फिल्म जिसका नाम है सारी, जो कि दो हज़ार तेईस की एक रोमांटिक ड्रामा मूवी है, इसे अमेजॉन प्राइम वीडियो के प्लेटफॉर्म पे कल से रिलीज़ कर दिया गया है। वहीं उड़िया फिल्म पुआ जन्मा बारा घराकू, इस मूवी को भी अब तरंग प्लस उड़िया चैनल पर रिलीज़ कर दिया गया है। एक ट्रू क्राइम डॉक्यू सीरीज़ जिसका नाम है लास्ट कॉल, जो कि एक सीरियल किलर की कहानी है, इसे अब जियो सिनेमा के प्लेटफॉर्म पे रिलीज़ कर दिया गया है। और इसी के साथ गुजराती फिल्म अनोखी, इसे दोस्तों रिलीज़ कर दिया गया है अमेजॉन प्राइम वीडियो पर। लेकिन सबसे बड़ा रिलीज़ जो हो चुका है वो है Transformers rise of the beast movie का, जिसे अब रिलीज़ कर दिया गया है दोस्तों बुक माई शो और अमेजॉन प्राइम वीडियो के रेंटल बेसिस प्लेटफॉर्म पे। लेकिन अफसोस इस मूवी को फ़िलहाल हिंदी में रिलीज़ नहीं किया गया है। पहले इसकी अपडेट आई थी कि इसे हिंदी में रिलीज़ किया जाएगा, लेकिन ये मूवी सिर्फ और सिर्फ अभी इंग्लिश में रिलीज़ हुई है, जिस वजह से आप लोगों में से काफ़ी लोगों ने मुझे मैसेज किया, क्योंकि काफ़ी डिसअपॉइंटमेंट है, उदासी है, क्योंकि सभी लोग इस मूवी का इंतज़ार कर रहे थे। तो दोस्तों मुझे आप एक हफ्ते का टाइम दीजिए, मैं इसकी नई अपडेट निकाल के आपके सामने हाजिर होता हूँ, जहाँ मैं आपको ये भी बता दूंगा कि इसे हिंदी में कब रिलीज़ किया जाएगा, क्योंकि ये दोस्तों हिंदी में आनी थी लेकिन किसी वजह से इसका डिले हो गया है हिंदी रिलीज़। इसके साथ साथ दोस्तों सिरे दे वेले, ये एक पंजाबी मूवी है जिसे ऑलरेडी अब चौपाल टीवी के प्लेटफॉर्म पे रिलीज़ कर दिया गया है। और जानकी जाने, ये एक मलयालम रोमांटिक ड्रामा मूवी है जिसे डिस्नी हॉटस्टार पर रिलीज़ कर दिया गया है। और नाइनटीन ट्वेंटी ये एक कोरियन ड्रामा है, रोमांटिक ड्रामा, जिसे अब नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म पे रिलीज़ कर दिया गया है। बात करें दोस्तों ट्वेल्थ जुलाई की, यानी बारह जुलाई की, तो अनचार्टेड मूवी को दोस्तों सोनी लिव के प्लेटफॉर्म पे हिंदी लैंग्वेज में अब बारह जुलाई से रिलीज़ कर दिया जाएगा। लेकिन सबसे बड़ा रिलीज़ होगा सिनेमाज में mission impossible seven dead reckoning के पार्ट वन का, जिस मूवी को सिनेमाज में रिलीज़ किया जाएगा और इसे आप अब बारह तारीख से इंडिया में हिंदी में भी देख सकते हैं। लीड में होंगे टॉम क्रूज़। और दोस्तों ये बता दूं कि mission impossible सेवन के दो पार्ट हैं और इसके पार्ट वन को अब रिलीज़ किया जा रहा है।
दोस्तों, इसी के साथ खबर आ रही थी कि ड्रैगन बॉल सुपर मूवी को भी दोस्तों ऑफिशियली स्ट्रीमिंग पे डाल दिया जाएगा क्रंची रोल के प्लेटफॉर्म पे 12 जुलाई से हिंदी डब लैंग्वेज में, लेकिन अभी तक क्रंची रोल ने इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं दी है। तो अगर सरप्राइज़ रिलीज़ हो जाएगा तो बहुत बढ़िया, लेकिन इसे अभी तक कंफर्म नहीं किया गया है तो इसे आप स्पेकुलेशन ही मान के चल सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों क्वार्टर बैक जो कि एक upcoming Netflix original eight episode sports documentary series है, इसे नेटफ्लिक्स पे हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में अब 12 जुलाई से आप देख सकते हैं। बात करूँ थर्टीन जुलाई की तो किंग द लैंड ये एक नेटफ्लिक्स कोरियन ड्रामा है, जिसे दोस्तों आप पॉलिटिकल थ्रिलर ड्रामा है, जिसे अब आप देख सकते हैं नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म पे थर्टीन जुलाई से। इसी के साथ सोनिक प्राइम जो कि 2023 की एक Netflix original animated sci fi series है, इसके सीज़न टू को दोस्तों हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में तेरह जुलाई से अब नेटफ्लिक्स पे रिलीज़ कर दिया जाएगा। बात करें चौदह जुलाई की तो काफ़ी सारी रिलीज़ वहाँ होने जा रही हैं। सबसे पहले रिलीज़ बात करते हैं बर्ड बॉक्स बार्सिलोना की, जो कि एक Netflix original sci fi thriller drama film है, जो कि मिस्टीरियस कुछ ऐसी थ्रेट्स के ऊपर बेस्ड है, जिसका दोस्तों बर्ड बॉक्स मूवी जो आई थी 2018 में, जो कि ब्लॉकबस्टर रही थी, उस मूवी का ये सीक्वल है, लेकिन कहानी आपको नहीं देखने को मिलेगी। और दोस्तों बर्ड बॉक्स बार्सिलोना को 14 जुलाई को नेटफ्लिक्स पे हिंदी, इंग्लिश और स्पेनिश लैंग्वेजेस में रिलीज़ कर दिया जाएगा। लेकिन बड़ा रिलीज़ होगा द ट्रायल सीरीज़ का, जो कि एक upcoming Hotstar ten episode Hindi language legal political drama series है, जो कि ऑफिशियल अडेप्टेशन है American series the good wife का, जिसके टोटल एक सौ छप्पन एपिसोड थे। इसकी लीड में आपको दोस्तों काजोल, जीशु सेन गुप्ता, कुबरा सईद और शीबा छब्बा देखने को मिलेंगे। और डिस्नी हॉटस्टार पे द ट्रायल सीरीज़ को हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम, बंगाली, मराठी सभी लैंग्वेजेस में रिलीज़ किया जाएगा। और इस सीरीज़ का बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रहे हैं क्योंकि इसका जो trailer है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग था। इसी के साथ माया बाज़ार फॉर सेल ये एक तेलुगु कॉमेडी ड्रामा सीरीज़ है जिसे ज़ी फाइव के प्लेटफॉर्म पे रिलीज़ किया जाएगा चौदह जुलाई से। वहीं कॉलेज रोमांस के सीज़न फोर जो कि इसका फाइनल सीज़न भी होगा, इसे सोनी लिव के प्लेटफॉर्म पे दोस्तों चौदह जुलाई से रिलीज़ कर दिया जाएगा। और दोस्तों the summer I turn pretty ये एक Amazon original romantic drama series है जिसे दोस्तों रिलीज़ किया जाएगा अब चौदह जुलाई से हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज है अमेजॉन प्राइम वीडियो के प्लेटफॉर्म पे। इसी के साथ दोस्तों इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है कि adipurush मूवी को अमेजॉन प्राइम वीडियो के प्लेटफॉर्म पे स्ट्रीमिंग पे 14 जुलाई से डाल दिया जाएगा रेंटल बेसिस पे, क्योंकि जो इसका एक लीक्ड प्रिंट था उसके ऑलरेडी दो मिलियन व्यूज़ जनरेट हो चुके हैं। तो मोस्टली साउथ इंडियन लैंग्वेजेस में ये मूवी अब रिलीज़ हो जाएगी चौदह जुलाई को, ये स्पेकुलेशन निकल के आ रही है। तो देखना होगा कि ये सरप्राइज़ रिलीज़ होता है या सिर्फ एक ये मीडिया की फैलाई हुई हाइप है। और दोस्तों ये भी बता दूं मैं आपको कि फ़िलहाल ये सिर्फ जो है साउथ इंडियन लैंग्वेजेस में रिलीज़ होगी, लेकिन हिंदी रिलीज़ इसका नेटफ्लिक्स पे अगस्त में प्लान्ड है। इसी के साथ एक तमिल फिल्म जिसका नाम है थंदाती, इसे दोस्तों चौदह जुलाई को अमेजॉन प्राइम वीडियो के प्लेटफॉर्म पे रिलीज़ किया जाएगा। वहीं रिवोल्ट जो कि 2017 की एक adventure sci fi R rated film है, इसे वीडियो ऑन डिमांड पे दोस्तों हिंदी, तमिल, तेलुगु, इंग्लिश में नाइन्टी नाइन रुपीज़ के रेंट पे बुक माई शो पे चौदह जुलाई से रिलीज़ कर दिया जाएगा। <clears throat> बात करूँ पंद्रह जुलाई की तो नेटफ्लिक्स की एक बड़ी सीरीज़ जिसका नाम है कोहरा, जो कि एक Netflix original Indian Punjabi language thriller drama series है और कहानी है एक एनआरआई के मर्डर की, जो शादी से एक दिन पहले जिसका मर्डर हो जाता है और फिर इन्वेस्टिगेशन कैसे उसकी फैमिली के राज खोलती है, ये कोहरा सीरीज़ में देखने को मिलेगा आपको, जो कि हिंदी, तमिल, तेलुगु, पंजाबी इन सभी लैंग्वेजेस में दोस्तों रिलीज़ होगी अब नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म पे। इसी के साथ साथ सिद्धूज ऑफ साउथ हॉल, जो कि एक पंजाबी कॉमेडी ड्रामा मूवी है, इसे पंद्रह जुलाई से चौपाल टीवी के प्लेटफॉर्म पे रिलीज़ कर दिया जाएगा। और दोस्तों साउथ इंडियन मूवी लक्ष्य अपना वर्ल्ड टीवी प्रीमियर करने जा रही है पंद्रह जुलाई सैटरडे रात आठ बजे से सोनी मैक्स के प्लेटफॉर्म पे। कहानी है पार्थो की, जो कि एक तीरंदाज है और इंडिया को वर्ल्ड चैंपियनशिप में रिप्रेजेंट करता है, लेकिन जिस तरीके से उसकी ज़िंदगी बदलती है वो आपको दोस्तों लक्ष्य मूवी में देखने को मिलेगा, जो वर्ल्ड टीवी रिलीज़ करने जा रही है। बात करूँ सोलह जुलाई की तो बंगाली फिल्म चीनी बादाम आपको दोस्तों प्रीमियर करती हुई नजर आएगी जी बंगला सिनेमा चैनल पे सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई को। तो दोस्तों ये वो अपडेट्स हैं जो अभी तक कंफर्म हो चुकी हैं, जो मैंने आपके साथ शेयर कर ली हैं। लेकिन मैं फिर बता दूं कि ये पार्ट वन है, अभी इस वीडियो का एक पार्ट टू आना बाकी है, क्योंकि हफ्ते में अभी बचे हैं दिन तीन और इसके बीच में कुछ नई अनाउंसमेंट और इसी के साथ थर्सडे नाइट की कुछ सरप्राइज रिलीजेस को भी कवर करूंगा। तो पार्ट टू का इंतज़ार करना, जो रिलीज़ करूंगा फ्राइडे मॉर्निंग। और इसी के साथ आपको ये भी बता दूं कि इसमें सिनेमा रिलीज़ भी कवर नहीं है, वो भी मैं आपको दोस्तों उसी वीडियो में कवर करके दे दूंगा। इसके साथ मेरा ओटीटी का जो वीडियो आता है, जो आपको सैटरडे और संडे में देखने को मिलता है, वो अपने सैटरडे और संडे के हिसाब से मैं आपको रिलीज़ करके दे दूंगा। और फ़िलहाल फ़िलहाल थोड़े से कम वीडियोस बना रहा हूँ क्योंकि बिज़ी चल रहा हूँ। जैसे ही थोड़ा सा फ्री होऊंगा वैसे ही दोस्तों वीडियोस की फ्रिक्वेंसी भी बढ़ाने की कोशिश करूँगा। तो अभी तक के लिए इतना ही आप सबके लिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। Until that time it's goodbye from TubeTalk.